Bigg Boss 13 episode 1 से मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, जिसमें हमें देखने को मिलेगा कि Sidharth और Shehnaaz किस तरह से एक दूसरे के करीब आए और किस तरह से Sidnaaz बन गए। आज मैं एपिसोड 28 आपके साथ डिस्कस करूंगी गाइस, लेकिन इससे पहले के एपिसोड्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट है Sidnaaz का सफ़र, उसमें आपको सारे ही एपिसोड्स मिल जाएंगे और इस वीडियो के एंड पर भी मैं वो प्लेलिस्ट लगा दूंगी, तो वहाँ पर भी जाकर आप सारे ही एपिसोड्स देख सकते हैं। आज मैं एपिसोड 28 आपके लिए लेकर आई हूँ, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब जैसा कि पिछली वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से एक कनिंग सा गेम खेलकर पारस और माहिरा आगे निकल चुके हैं और पूरा घर नॉमिनेट हो चुका है, सिर्फ पारस और माहिरा को मतलब फाइनल्स में जगह मिल पाई है। अब माहिरा बिल्कुल भी डिजर्विंग नहीं है आगे जाने के लिए, उसके बावजूद वो आगे निकल चुकी है, वो आगे पहुंच चुकी है, क्योंकि रश्मि और देवोलीना ने अपना स्टैंड नहीं लिया, वो अपने लिए नहीं खेले। खैर ये सब बातें मैं आपके साथ पिछली वीडियो में ही डिस्कस कर चुकी हूँ, एपिसोड 27 पार्ट 1 और पार्ट 2 अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। अब उसी समय का ये सीन है जब सारा टास्क वास्क हो जाता है और रात को यहाँ पर Sidharth, Shehnaaz, आसिम और आरती सभी लोग गार्डन एरिया में बैठे होते हैं। Sidharth सोफे पर बैठा होता है और थोड़ा सा दूर जिम एरिया की तरफ Shehnaaz बैठी होती है और Shehnaaz को ना बहुत क्यूरियोसिटी होती है Sidharth के बारे में जानने की, जैसे Sidharth को हुआ करती थी ना, Sidharth जानना चाहता था Shehnaaz के बारे में हर एक बात, तो यहाँ पर Shehnaaz को भी होता है Sidharth के बारे में सब कुछ जानना, वो चाहती है क्योंकि उनका रिलेशन अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है ना, दोस्ती से कहीं ज़्यादा आगे बढ़ने की शुरुआत यहाँ पर हो चुकी है। Sidharth की तरफ से तो बहुत पहले ही हो चुकी है, अब Shehnaaz भी एक अटैचमेंट फील करती है Sidharth के लिए। अब Shehnaaz यहाँ पर Sidharth से कहती है कि यार तेरा और रश्मि का क्या था बाहर, अफेयर था क्या? मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारा अफेयर था। तो Sidharth फुल एटीट्यूड में जवाब देता है, क्यों क्या क्यों बताऊँ, तू क्या है, तू क्या है, तू माँ है क्या मेरी? फिर Shehnaaz कहाँ मानने वाली है यार, उसे जो पूछना है वो तो पूछ कर ही रहेगी ना। फिर Shehnaaz दो उंगलियों दिखाती है Sidharth को, अपनी दोनों फिंगर्स में से कहती है कि एक को चुन ले, और यहाँ पर Sidharth दोनों फिंगर्स को नहीं, वो Shehnaaz को ही चुन लेता है। तू फिंगर्स की क्या बात कर रही है मोटी, मैं तो तुझे चुन चुका हूँ ना, पहले ही चुन चुका हूँ। यहाँ पर Sidharth के दिल की आवाज़ तो यही होती है, और लेकिन Sidharth इशारे से जो कहना चाहता है वो लबों से भी इस बात को कह देता है कि मैंने तुझे चुन लिया है, मैं तुझे चुनना चाहता हूँ। तो ये एक बहुत प्यारा सा मोमेंट है, भले ही इसमें रश्मि का नाम बीच में आया है, लेकिन Sidharth ने जिस तरह से Shehnaaz को चुन लिया है ये देखकर मतलब बहुत बहुत ज़्यादा क्यूट लगता है एकदम स्टार्टिंग डेज में ही। और उसके बाद हो जाती है रात और अगली सुबह की होती है शुरुआत। यहाँ पर Sidharth और Shehnaaz दिखाए जाते हैं सबसे पहले, और वो उठते हैं और उसके बाद दिखाया जाता है सॉन्ग वगैरह होता है, उसके बाद वॉशरूम एरिया का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर पारस, आसिम और मतलब सभी लोगों में ना ड्यूटीज़ को लेकर ही झगड़े हो रहे हैं सब लोग ड्यूटी को लेकर लड़ रहे हैं, कोई किसी को कुछ बोल रहा है, कोई किसी को कुछ बोल रहा है, मतलब ड्यूटी पर ही उंगलियां उठानी। लेकिन Sidharth और Shehnaaz यार कभी इन बातों को मुद्दा बनाते ही नहीं थे। अब यहाँ पर ना लगेज एरिया में एक कॉन्वर्सेशन दिखाई जाती है पारस और रश्मि की, जहाँ पर देखकर ये साफ पता चलता है कि पारस और रश्मि बाहर से ही फ्रेंड है, वो बाहर से फ्रेंड है। कनेक्शन, अ, पारस ने माहिरा के साथ बनाया बाद में, लेकिन वो रश्मि के साथ है स्टार्टिंग से ही, मतलब फर्स्ट डे से वो रश्मि के साथ है, वो साथ ही खेल रहा है अभी तक। तो आगे क्या मोड़ लेती हैं चीज़ें वो तो मैं आगे डि-, डिकोड करूंगी, आपके साथ सारी चीज़ें डिस्कस करूंगी। लेकिन यहाँ पर जो ये कन्वर्सेशन हो रही है ना, उससे साफ पता चल रहा है कि पारस रश्मि का फ्रेंड है बाहर से ही। और उसके बाद ये सीन आता है जहाँ पर Sidharth, Shehnaaz, आसिम और आरती होते हैं और ये लोग यार कभी किसी और की बात नहीं करते, ये लोग हमेशा आपस में अपनी ही बातें करते हैं और ना ही ड्यूटीज़ को लेकर मुद्दा बनाते हैं, इसलिए ना इनका ग्रुप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आता है। और यहाँ पर Shehnaaz ना बहुत फ़नी अंदाज में बात कर रही होती है, लेकिन शुक्ला जी की नज़रें कुछ और ही बयां कर रही होती है। शुक्ला जी की नज़रों में ना उनके दिल का हाल छुपा होता है, उनके दिल का सच छुपा होता है, जो वो लबों तक नहीं लाना चाहते, लेकिन उनके चेहरे से और उनकी आंखों से सब कुछ पता चल जाता है। और आज का जो ये एपिसोड है ना, उसमें आपको SidnaazMoment ही देखने को मिलेंगे। Sidharth और Shehnaaz का आंखों आंखों में बात करना और Sidharth का इस तरह से प्यार जताना Shehnaaz पर, पूरा एपिसोड आज SidnaazMoment से ही भरा हुआ है। तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा गाइस। यहाँ पर Shehnaaz थोड़े से मस्ती अंदाज में होते हैं। यहाँ पर, अ, जो आरती है वो बाहर से फ्रेंड है रश्मि की, बहुत पुरानी फ्रेंड है, लेकिन यहाँ पर दोस्ती दिखा रही है वो Sidharth के लिए, क्योंकि उसे गेम में आगे बढ़ना है और Sidharth स्ट्रांग है, उसे बचाता रहेगा, इसलिए वो Sidharth की टीम में भी है। तो यहाँ पर Sidharth की तरफ लॉयल्टी दिखाने के लिए आरती बात करती है रश्मि की। आरती कहती है रश्मि को देख के ना मेरा खून खोलता है, मेरा खून खोलता है, मतलब वो चीखें मारती रहती है यार। फिर Shehnaaz कहती है कि हाँ जब तू रश्मि से लड़ रही थी ना आरती, तो Sidharth बड़ा खुश हो रहा था। तो Sidharth कहता है अच्छा मेकअप खुश हो रहा था। और शेफाली भी वहीं बैठी होती है और इन लोगों की कन्वर्सेशन सुन रही होती है। यहाँ पर शेफाली बड़ी कंफ्यूज नज़र आती है कि इस टीम में रहे या उस टीम में रहे, लेकिन यहाँ पर Shehnaaz जो बात कर रही होती है ना, Sidharth का पूरा पूरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz की तरफ ही है। उसे आरती की बात से भी कोई मतलब नहीं, उसे शेफाली के बैठे होने से भी कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो खुश है सिर्फ Shehnaaz को देखकर। Shehnaaz की बातों पर ही Sidharth रिएक्ट करता है। तो Shehnaaz की तरफ जिस तरह से Sidharth की नज़रें टिकी हुई हैं, Sidharth की नज़रें मानो अटक सी गई है, वो किसी और की तरफ देखना ही नहीं चाहता। Sidharth की नज़रें सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz को ही अटेंशन देना चाहती हैं।
Shehnaaz की ही अदाओं को देखना चाहती है और Shehnaaz की ही बातों को सुनते रहना चाहता है यहाँ पर Sidharth. और इस तरह से ये मोमेंट कंप्लीट होता है। उसके बाद अगला मोमेंट भी Sidnaaz मोमेंट ही है, जहाँ पर Sidharth और Shehnaaz दोनों रेडी होकर आ चुके होते हैं। Sidharth भी नहा कर आ चुका होता है और man in black Sidharth इस ब्लैक टी शर्ट और जीन्स में बहुत बहुत ज़्यादा हैंडसम लग रहा होता है और Shehnaaz तो बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही होती है और दोनों यार बहुत हॉट हॉट लग रहे होते हैं यहाँ पर। और आज का जो पूरा एपिसोड है और आज पूरे दिन मतलब Sidharth और Shehnaaz साथ ही रहे यार। Shehnaaz कभी कहीं और बैठी दिखी ही नहीं, वो हमेशा Sidharth के पास ही बैठी होती है, Sidharth के टीम के साथ ही बैठी होती है। स्टार्टिंग डेज से मैंने यही चीज़ें क्लियर करने की कोशिश की है। एपिसोड वन से आप उठाकर देख लीजिए गाइस, मेरी प्लेलिस्ट में आपको पूरे एपिसोड मिल जाएंगे। Shehnaaz कभी पारस और उसकी टीम के साथ बैठी ही नहीं, कभी इस तरह से मस्तियाँ पारस के साथ उसने की ही नहीं। फिर कौन सा कनेक्शन यार, कभी कोई कनेक्शन इनका था ही नहीं। अगर शुरुआत के तीन चार दिन छोड़ दिए जाए, जब Shehnaaz को एक सॉफ्ट कॉर्नर था Shehnaaz के दिल में पारस के लिए, क्योंकि वो पंजाब से है, जैसे कि शेफाली बग्गा के लिए था, तो उस चीज़ को कनेक्शन बोल देना वो बहुत बड़ी गलती है। यहाँ पर Shehnaaz Sidharth के साथ ही होती है और Sidharth को भी पता है ना Shehnaaz को अटेंशन चाहिए, Shehnaaz को एंटरटेनमेंट चाहिए, और Sidharth फुल ऑन Shehnaaz को ही अटेंशन देना चाहता है, Shehnaaz से ही बातें करना चाहता है। और Sidharth जिस तरह से Shehnaaz से बातें कर रहा है ना यहाँ पर, वो उस तरह से Sidharth कभी किसी के साथ करता ही नहीं है यार, वो इस तरह का बंदा है ही नहीं। लेकिन Sidharth ने बताया था ना कि Shehnaaz आपको एक अलग ही बंदे से मिलवा देगी जो जिसे आप भी नहीं जानते हो, मतलब उसके अंदर का बच्चा जो छुपा बैठा है ना अंदर, वो Shehnaaz से बातें करते हुए बाहर आ जाता है, वो बचपना बाहर आ जाता है। और दोनों बहुत क्यूट लग रहे हैं यहाँ पे और क्यूट सी कन्वर्सेशन, मस्ती भरी कन्वर्सेशन यहाँ पर होती है। लेकिन इस मोमेंट पर भी अगर Sidharth की नज़रें आप देखेंगे, वो कुछ और ही बयां कर रही है, वो कुछ और ही मूड में है Sidharth यहाँ पर। Sidharth Shehnaaz की तरफ बहे चला जा रहा है, Sidharth अपने आप को रोक ही नहीं पा रहा, अपने इमोशंस को नहीं रोक पा रहा। वो कोशिश कर रहा है लेकिन एक्सप्रेशंस उसके चेहरे पर आ जा रहे हैं, उसकी आंखों में वो इमोशंस झलक रहे हैं, वो फीलिंग्स झलक रही है, लबों पर वो बातें नहीं आ रही लेकिन आंखें सब कुछ बयां कर रही है। Sidharth ने शायद Shehnaaz जैसी लड़की कभी पहले देखी नहीं यार, हमने भी तो Shehnaaz जैसी लड़की पहले कभी नहीं देखी ना, जो इतनी खूबसूरत तो है ही और उसके पास एक खूबसूरत सा दिल भी है। और इस तरह से इनर ब्यूटी है Shehnaaz, जिससे हम सबको प्यार हो गया और Sidharth को भी यार उस लड़की से प्यार कैसे ना हो, Sidharth को भी Shehnaaz से और उसके खूबसूरत से दिल से प्यार हो चुका है। यहाँ पर Shehnaaz इंग्लिश में बात करने की प्रैक्टिस कर रही है Sidharth के साथ और Sidharth भी Shehnaaz से उसी की तरह की बातें कर रहा है, लेकिन Sidharth के लबों पर एक सच्चाई आ जाती है। Sidharth यहाँ पर Shehnaaz से कहता है, you are very kind girl with lots of emotions, And you have lots of love for lots of people. फिर Shehnaaz कहती है, ये I have feelings for lots of peoples. फिर Shehnaaz कहती है, you like my English? फिर Sidharth कहता है, I think I love it. और इन दोनों की कन्वर्सेशन यहीं पर मतलब ख़त्म हो जाती है। ये सीन यहीं तक ही था, लेकिन मुझे यकीन है कि ये सीन बहुत ज़्यादा क्यूट होगा आगे, जो हमें टीवी पर नहीं दिखाया गया। उसके बाद बिग बॉस के घर में दिया जाता है एक कार्य और वाइल्ड कार्ड की भी यहाँ पर एंट्री दिखाई जाती है। एंट्री मतलब वो घर के एक हिस्से से सभी लोगों को देख रहे होते हैं, अभी वो घर के बाहर हैं लेकिन सभी पर उनकी नज़रें हैं। और यहाँ पर रैंकिंग वाला कार्य दिया जाता है, जैसे कि पहले रैंकिंग देनी होती है घर के सबसे ज़्यादा दोगले सदस्य को, और सबकी सहमति के अनुसार ही ये रैंकिंग दी जाएगी। और जो वाइल्ड कार्ड तीनों बैठे हैं, शेफाली जरीवाला, खेसारी और तहसीन पूनावाला, ये तीनों भी अपनी रैंकिंग देंगे और जो वाइल्ड कार्ड है उनकी रैंकिंग को ही मतलब मान्यता दी जाएगी यहाँ पर। अब सब लोग यहाँ पर टास्क के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, टास्क के बारे में सुन रहे हैं कि कैसा क्या होगा। Sidharth यहाँ पर संचालक होने वाला है, लेकिन यहाँ पर Sidharth और Shehnaaz का ना एक अलग ही मोमेंट है। मतलब मैंने बताया ना कि आज का पूरा दिन Sidharth और Shehnaaz ने एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा प्यार से स्पेंड किया, बहुत सारी बातें की और इनके जो ये छोटे-छोटे से अंदाज़ है ना, साथ में खड़े होना, टची होकर खड़े होना, यार हम सब ये देख चीज़ें देखकर ना दीवाने हो जाते हैं। यहाँ पर Sidharth जिस तरह से Shehnaaz के साथ खड़ा है, वो फुल अटेंशन Shehnaaz को देना चाहता है, वो Shehnaaz के अलावा किसी और को देखना भी नहीं चाहता है और कहीं ना कहीं वो पॉजिटिव होते हुए भी नज़र आएंगे इस टास्क के दौरान। तो यस गाइस, टास्क स्टार्ट होता है। सबसे दोगला सदस्य इस घर का कौन है, तो सभी लोग यहाँ पर रश्मि देसाई को बोलते हैं कि रश्मि नंबर वन पर दोगली है, रश्मि नंबर वन पर दोगली है। तो मतलब यार इतने लोग अगर बोल रहे हैं रश्मि को तो कहीं ना कहीं ये हकीकत है। और रश्मि देसाई नाम लेती है अपनी पुरानी फ्रेंड का, जो कि बाहर से फ्रेंड है आरती का। तो मतलब इन दोनों के बीच में यहाँ पर आर्ग्यूमेंट भी होती है। अब Sidharth संचालक है तो वो इस आर्ग्यूमेंट को ख़त्म करने की कोशिश करता है। तो इस तरीके से बहुत सारे आर्ग्यूमेंट के बाद नतीजा यही निकलता है कि नंबर वन से नंबर नाइन तक रैंकिंग देनी होती है। नंबर वन पे सबसे ज़्यादा दोगले इंसान को खड़ा होना होता है और वो है रश्मि देसाई। घर के अधिकतर लोग ये मानते हैं कि रश्मि देसाई डबल फेस है, वो दोगलापन करती है। अब Shehnaaz को आप देख रहे हैं कि उसे नंबर फाइव पर रैंकिंग मिली है, उसके बाद Sidharth को तो नौ नंबर पर रैंकिंग मिली है। ये घर वाले ने डिसाइड किया है, लेकिन जो वाइल्ड कार्ड्स आए हैं वो अपने अनुसार इनको रैंकिंग देंगे और यहाँ पर वो दोगला नंबर वन पारस को देते हैं और नंबर एट पे होते हैं sidharth shukla और Shehnaaz नंबर सेवन पे होती है, नंबर नाइन पर होते हैं आसिम। मतलब ये लोग बिल्कुल भी दोगले नहीं हैं। वो सबसे ज़्यादा दोगला इंसान जो नंबर वन पर खड़ा है वो है पारस। लेकिन यार पारस नंबर वन दोगला है वो तो सही बात है, देवोलीना भी दोगली है यहाँ पर, यहाँ पर सभी लोग दोगले हैं, माहिरा भी दोगली है, थोड़ी कम दोगली है बट वो है। लेकिन सबसे कम जो दोगले हैं वो आसिम, Sidharth, Shehnaaz, मतलब Sidharth की पूरी टीम जो कि दोगली नहीं है, और नंबर वन पर आया पारस, और वो इतना ज़्यादा खुश था यार, उसे दोगला कहलाने में भी बहुत खुशी महसूस हो रही थी। पता नहीं उसे हमेशा ऐसा क्यों लगता है कि बिग बॉस का गेम सिर्फ और सिर्फ उसे ही समझ में आ रहा है और वो ही बहुत अच्छे से खेल रहा है। खैर उसकी गलतफहमी सलमान सर टाइम टाइम पे दूर करते रहते हैं। यहाँ पे ग्लास रूम में एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर पारस और उनकी माहिरा बेबी दोनों बात कर रहे होते हैं। बात क्या करते हैं यार, ये लोगों की चुगलियां करते हैं, लोगों की बुराई करते हैं। यहाँ पे रश्मि देसाई की बहुत ज़्यादा ये लोग बुराई कर रहे हैं। ये लोग सिर्फ गेम के लिए ही कनेक्शन बनाए हुए हैं, गेम के लिए ही दोस्ती करे हुए हैं, इसलिए उनके बीच में सिर्फ गेम की ही बातें होती है, दूसरों की बुराई होती है। और यहाँ पर हमारे Sidharth और Shehnaaz आठ और सात रैंकिंग पे जो खड़े हुए हैं, बहुत क्यूटली मुस्कुरा रहे हैं एक दूसरे को देखकर। और ये होता है यार कनेक्शन, इन्हें दूसरों की बुराई करने का टाइम ही नहीं है, क्योंकि इनके पास खुद के अलावा किसी और को देखने की टाइम नहीं है। यहाँ पे Sidharth बहुत प्यार से Shehnaaz को देख रहे होते हैं। Shehnaaz इस मोमेंट को फुल्ली इंजॉय कर रही होती है, वो भी Sidharth की अटेंशन को एंजॉय कर रही होती है, क्योंकि Shehnaaz को भी किसी और से अटेंशन नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ Sidharth की अटेंशन चाहिए। और Sidharth इस टास्क में भी और उस टास्क के बाद भी, उससे पहले भी पूरे टाइम Shehnaaz के साथ है। और एक बार फिर से मैं कहूँगी कि दोनों बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। Sidharth इस ब्लैक टी शर्ट में कयामत ढा रहा है और Shehnaaz तो हमेशा की ही तरह बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही है। अब फिर से रैंकिंग वाला टास्क स्टार्ट होता है और अब रैंकिंग देनी है जो सदस्य सबसे कम डिज़र्व करता है आगे गेम में बढ़ना, सबसे कम डिज़र्व करता है। तो नंबर एक पे वो शख्स होगा जो बिल्कुल भी डिज़र्व नहीं करता है बिग बॉस के गेम में आगे बढ़ना, और नाइन नंबर पर वो होगा जो सबसे ज़्यादा डिज़र्व करता है। तो यहाँ पर भी घर वाले अपने अपने हिसाब से रैंकिंग देते हैं और नंबर वन पर आरती को रखते हैं। मतलब आरती सबसे कम डिजर्व करती है बिग बॉस के गेम में आगे बढ़ना घर वालों के हिसाब से। नंबर दो पे रखते हैं डेबोलिना को, तीन पे बग्गा को रखते हैं, चार पे रखते हैं माहिरा को, पाँच पे होते हैं आसिम, अब छः पे होती है Shehnaaz, सात पे रश्मि और आठ और नौ पर होते हैं Sidharth और पारस। उसके बाद गेम पलटती है और जो वाइल्ड कार्ड होते हैं वो अपने हिसाब से रैंकिंग रखते हैं, वो कुछ नाम बदल देते हैं। वाइल्ड कार्ड के हिसाब से भी आरती नंबर वन पर ही है, लेकिन माहिरा को नंबर तीन पे रख दिया जाता है, मतलब वो बहुत कम डिजर्व करती है आगे बढ़ना। उसके बाद सात पर आ जाती है Shehnaaz, रश्मि को छः पे रख देते हैं, Sidharth आठ पे ही रहते हैं और पारस नाइन पे रहते हैं। मतलब पारस सबसे ज़्यादा डिजर्विंग है गेम में आगे बढ़ना, यहाँ पे Sidharth को आठ नंबर दिया जाता है। पता नहीं यार वाइल्ड कार्ड किस हिसाब से गेम को देख रहे हैं। और उसके बाद मैं ये बताना चाहूँगी कि बाकी सब तो ठीक है, लेकिन माहिरा का ईगो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाता है। मैं खूबसूरत माहिरा शर्मा, उसे तो लगता था कि भाई पूरा गेम मैं खेलूंगी, पूरे गेम में मुझे ही लोग बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे, मैं सबसे ज़्यादा डिजर्विंग हूँ। लेकिन यहाँ पे घर वालों ने भी उसके इस भ्रम को तोड़ा और जो वाइल्ड कार्ड आए हैं उनके हिसाब से भी रैंकिंग ने उसका भ्रम बिल्कुल तोड़ दिया। वो नंबर तीन पर आई और इस समय उसका ईगो बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहा था, ऐसे कैसे मुझे नंबर तीन पे रख दिया भाई। तो यहाँ पर भी सच्चाई का आईना माहिरा शर्मा को देखना ही होगा। वो देखना नहीं चाहती, लेकिन हकीकत यही है कि माहिरा बिल्कुल भी डिज़र्व नहीं करती थी जिस तरह से वो आगे पहुँच गई और वो सिर्फ और सिर्फ पारस के पीछे रहकर ही खेल रही और पारस के सहारे ही वो आगे बढ़ती चली गई। लेकिन यहाँ पर Shehnaaz और Sidharth आपस में ही मगन है यार, चलने तो जो टास्क चल रहा है हमें तो एक दूसरे से मतलब है। और बहुत क्यूट क्यूट से इनकी आंखों आंखों में इशारे हो रहे हैं, बहुत प्यारे प्यारे से Sidnaaz मोमेंट इस एपिसोड में देखने को मिले। अब सलमान खान वाला एपिसोड आएगा वीकेंड के वार, जहां पर होगी वाइल्ड कार्ड की एंट्री और बहुत सारे वाइल्ड कार्ड यहां पर एंट्री लेने वाले और बहुत इंटरेस्टिंग आगे गेम होने वाला है। लेकिन वो सारी चीज़ें, वो सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तो यस गाइस, ये वीडियो और यहाँ पर ये Sidnaaz मोमेंट आपको कैसे लगे comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और इन मोमेंट्स पर मेरी रिकॉर्डिंग अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएंगी जल्द से जल्द। और गाइस, स्क्रीन पर आ रही वीडियोस को एंजॉय कीजिएगा। Thanks for watching guys.